Hello student, welcome to my next chapter. ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। इस चैप्टर में आपको एक बेस्ट सिटी कॉर्नर दिखाने वाला हूँ। राइट साइड में आपको मैं एक रेफरेंस दे दूँगा, वो पेंटिंग का एंड है, फाइनल पेंटिंग है। बट इस पेंटिंग को कैसे किया जाए, राइट। एक होता है कि आप ओरिजिनल देख के करेंगे और एक होता है कि आप कॉपी करेंगे कोई फोटोग्राफी को आउटडोर में एंड कोई फोटोग्राफ को देख के आपको WATERCOLOR में कैसे किया जाए, राइट। और इस WATERCOLOR में आपको क्या क्या चाहिए, किस किस पॉइंट में चाहिए, तो चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट हम लोग स्टार्ट करेंगे राइट साइड में जो बिल्डिंग है वो उससे, उसके बाद रोड का एक रेफरेंस ले लेंगे, राइट, पर्सपेक्टिव टाइप का, कि इसका विजुअल बैलेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। आप बार-बार देख, देख रहे हैं कि ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कोई भी WATERCOLOR करने से पहले। देखिए कितना लाइटली मैं कलर कर रहा हूँ, ये Pencil से ड्राइंग कर रहा हूँ, कितना लाइटली मैं, आ, फ्लो को पकड़ रहा हूँ। आपको भी वही चीज़ करना है, कंपोज करना है। ऐसा नहीं है कि पूरा बैल्कनी आपको करना है, ऐसा नहीं है आपको पूरा रोड करना है या आपका डोर करना है, डिटेल में करना है। आपको करना क्या है, शेप ऑफ ड्राइंग। ये Pencil मैंने एच बी Pencil यूज़ कर रहा हूँ, टू बी Pencil यूज़ कर सकते हैं आप, सिक्स बी भी यूज़ कर सकते हैं, कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट आपको लाइटली ड्राइंग करना है। आपको देखिए, देखिए पर्सपेक्टिव एंड, uh, ये जो लाइट एंड शेडो है, इसको भी आपको सोचना है जब ड्राइंग करेंगे, राइट। रफली ड्राइंग करना है, स्केच करना है, स्केच टाइप का। उसके बाद आपको वो पता होना चाहिए किस बिल्डिंग के बाद कौन सा बिल्डिंग है, किस हाउस के बाद कौन सा बिहाइंड है, बिसाइड है। सो ये कंस्ट्रक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका WATERCOLOR स्टैंड करता है आपके ड्राइंग के ऊपर। एक होता है कि सेमी रियलिस्टिक, रियलिस्टिक, एक होता है कि आपका एब्स्ट्रैक्ट। एब्स्ट्रैक्ट के बारे में हम लोग डिस्कस नहीं करें, एब्स्ट्रैक्ट के ऊपर मैं अलग सा कोर्स स्टार्ट कर रहा हूँ, वो मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगा। बट इसमें आप देखिए कि जो मैं फिगर कर रहा हूँ वो रफली आउटलाइन है, नो डिटेल। WATERCOLOR हमेशा इम्प्रेशंस के ऊपर डिपेंड करता है। एक रियलिस्टिक होता है, बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक, राइट, वो भी इम्प्रेशंस एंड कलर मिक्सिंग्स के ऊपर। इसीलिए जो ड्राइंग होता है बहुत ही लाइटली ड्राइंग होता है, क्योंकि WATERCOLOR काफ़ी ट्रांसपेरेंट होता है।
तो धीरे धीरे ये कंपोजिशंस बिल्ड हो रहा है। आप ये देखिए यहाँ पे शॉप है, टी स्टॉल हो सकता है, अदर स्टॉल हो सकता है। यहाँ पे छोटा छोटा कैरेक्टर हम लोग करेंगे, राइट, छोटा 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 कैरेक्टर, कोई जल्दबाजी नहीं है। दूर में एक कार हो सकता है या बस हो सकता है, वॉटेवर, क्योंकि वो जो वैनिशिंग पॉइंट है, इस वैनिशिंग पॉइंट को सही तरह से ब्लॉक करने के लिए, सही तरह से यूज़ करने के लिए हम लोग ये कर रहे हैं। ये जो स्ट्रोक दे रहे हैं थोड़ा जेब्रा क्रॉसिंग टाइप का, कि और भी ज़्यादा फील हो कि यहाँ पे रोड है। ये जो छोटा-छोटा स्ट्रोक हम लोग देते हैं ये आपको सपोर्ट करता है कि आप कहाँ पे कौन सा चीज़ कलर करेंगे और कौन सा चीज़ इम्पोर्टेंट है आपका पेंटिंग में, राइट। तो जितना सजेशंस, जितना रेफरेंस एंड सजेशंस देंगे उतना ही आपको कंफर्टेबल होगा जब आप WATERCOLOR करेंगे। तो ये बेसिक ड्राइंग हम लोगों को करना होगा। ये देखिए धीरे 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 हम लोग इसको बिल्ड कर रहे हैं। ये जो मैं क्विकली काम कर रहा हूँ, राइट, इसके ऊपर आप ध्यान मत दो, आपको सिर्फ ये देखना है कहाँ पे बिल्डिंग है और कहाँ पे कैरेक्टर है और कहाँ पे ये कैरेक्टर है। ऑब्वियसली आपका कैरेक्टर और मेरा कैरेक्टर डिफरेंट होगा, बट उसका मतलब नहीं है कि कंपोजिशंस डिफरेंट हो जाएगा। Build space divisions compositions is very important. अभी हम लोग कलर करना स्टार्ट करेंगे। कौन सा कलर? कोई भी कोबाल्ट ब्लू ले लीजिए, सेरुलियम ब्लू ले लीजिए, थोड़ा सा वाटर देके ऊपर में थोड़ा कलर दे दिया। उसके बाद this is the first tone. उसके बाद हम लोग येलो मिक्स करके थोड़ा सा येलो भी कर देंगे, because red side, left side and right side both are building. तो उसमें डार्क थोड़ा सा हो रहा ऑरेंज दे सकते हैं, येलो का दे सकते हैं, तो इससे कहना है कि वो फील होगा। फिर से हम लोग ब्लू कलर ले लेंगे, उसके साथ थोड़ा सा ऑरेंज एंड ग्रीन टाइप का कलर हो जाएगा। अब ऑटोमेटिकली देख पा रहे हैं कलर, देखिए आप, मैं वाटर के, वाटर के साथ साथ वाटर जैसे चल रहा है मैं वैसे ही ब्रश कर रहा हूँ। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको समझने की बहुत ज़रूरी है कि वाटर कहाँ से फ्लो हो रहा है और मैं आप वो WATERCOLOR कैसे कर रहे हैं, राइट। कभी डार्क है, कभी लाइट है, कभी वाटर को, आ, पास आउट कर रहे हैं, कभी वाटर को होल्ड पे रख दिया, राइट। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है।
जब तक आप ये चीज़ नहीं समझेंगे आपको प्रॉब्लम होगा WATERCOLOR में। जितना भी WATERCOLOR आप प्रैक्टिस कर लो, ये प्रॉब्लम होगा अगर आप वाटर को अच्छी तरह से होल्ड करना और वाटर को, कलर को अच्छी तरह से पास आउट करना, ये इम्पोर्टेंट है। उसके साथ साथ आपको देखना है कि लाइट कहाँ पे है। जहाँ पे एक्सट्रीम लाइट है आप उनको वाइट छोड़ सकते हैं, जहाँ पे एक्सट्रीम डार्क है वहाँ पे आप कलर दे सकते हैं थोड़ा डार्क। अब इस जगह पे थोड़ा सा डार्क होगा, इसका मतलब नहीं है कि मैं पूरा भर के दे दूँगा कुछ भी नहीं दिखाए, राइट। तो ये देखिए WATERCOLOR का एक मज़ा है कि आप WATERCOLOR तो कर रहे हैं बट ड्राइंग पॉपअप हो रहा है, ड्राइंग ट्रांसपेरेंटली पता चल रहा है, क्योंकि आपको WATERCOLOR वैसे ही यूज़ करना है, राइट। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग फर्स्ट टोन है। देखिए सारे जगह पे मैंने कलर लगाया है, कुछ कुछ जगह पे नहीं लगाया जहाँ पे एक्सट्रीम हाईलाइट है। तो ये चीज़ काफ़ी इम्पॉर्टेंट है आपके लिए कि कहाँ पे छोड़ना है, कहाँ पे करना है। उसके बाद हम लोग फाइव टू टेन मिनट्स के बाद शेडो दे रहे हैं, बिकॉज पूरा ड्राई इंपॉर्टेंट है, ड्राई होना बहुत इंपॉर्टेंट है पेपर। उसके बाद आप सेकेंड टोन कर सकते हैं। अभी हम लोग थोड़ा सा और डिटेल में जाएँगे कि कहाँ पे शेडो होगा। ऑलरेडी हम लोग डिफाइन कर लिए फर्स्ट में कहाँ पे क्या क्या होगा, अभी हम लोग उसको और भी ज़्यादा प्रोमिनेंट कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो डार्क कलर है, जिस कलर का डार्क है उसी कलर का डार्क से आप ये कर सकते हैं। मैंने ऑरेंज एंड थोड़ा सा रेड मिक्स कर दिया है तो थोड़ा सा ब्राउनिश हो गया, यहाँ पे ब्लू थोड़ा सा टच है। तो ये फ्रंट, फ्रंट एंड, अ, जो कलर है ये बिल्डिंग का, ये थोड़ा सा आप डार्क देंगे, राइट। उसके बाद धीरे-धीरे आपको प्लानिंग करना होगा कहाँ पे कौन-कौन सा कलर होगा। अब हम लोग सोच रहे हैं कि अच्छा ये वाला जो ऊपर का जो पार्ट है इसको हम लोग रेड रखेंगे, एकदम direct red colour, 50% water 50% colour. तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर है, काफ़ी इंटरेस्टिंग, अ, टॉपिक है और ट्यूटोरियल है। आप इस चीज़ को फॉलो करके आप मास्टर क्लास पेंटिंग बना सकते हैं। ये जो मैं ऊपर तक रेड दे दिया हूँ ये क्या है? ये है बोर्ड होगा इन फ्यूचर, उसमें वाइट से टेक्स्ट आएगा। तो ये सब चीज़ जो फ्यूचरिस्टिक चीज़ है उसको आपको करना होगा। जैसे कि ये जो मैं कलर कर रहा हूँ, डार्क ले लिया, उसके साथ रेड ले लिया थोड़ा सा, राइट। तो ये राइट साइड का जो डार्क बिल्डिंग है उसके ऊपर हम लोग कर रहे हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, जहाँ पे लाइट होगा उसके अगेंस्ट में डार्क होगा, जहाँ पे डार्क होगा उसके पहले ही आपको लाइट छोड़ना है वाटर कलर में। अब देखिए कहाँ पे ड्राइंग वाइज में ब्रश चला रहा हूँ, जहाँ पे शेडो है, जहाँ पे लाइट होगा, ये सब जगह पे आपको मेंटेन करके ब्रश वैसे ही चलाना है। भले ही आपको थोड़ा सा आप टाइम ले लीजिएगा, थोड़ा सा आपको मेंटेन करना है, कैसे कैसे करना है, तो ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट ब्रशिंग है। ये देखिए, ये ब्लू जो मैं दे रहा हूँ वो लाइट के अगेंस्ट डार्क, उस कॉर्नर में, राइट, उसमें गली हो सकता है, उस कॉर्नर में कुछ भी हो सकता है, राइट। तो वो जो डार्क फील होता है वो डार्क फील आपको करना होगा। ये काफ़ी सही चीज़ है। और ये जो मैं ब्लैक में थोड़ा सा टचअप कर रहा हूँ, ये वेट एंड वेट प्रोसेस में कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे का थोड़ा एडवांस लेवल का टचअप है। ये वाला चीज़ है जो एकदम बिगिनर्स के लिए नहीं है, एडवांस टाइप का है। आ, थोड़ा बहुत बेसिक नॉलेज होना चाहिए। तो अगर आप इस प्रोसेस में काम करेंगे तो आपका वर्क बहुत खूबसूरत होगा और आप किसी को भी चैलेंज कर सकते हैं, कोई भी वाटर कलरिस्ट को, और आप किसी को भी सिखा सकते हैं। अब मैं दूर का बिल्डिंग में करूँगा, थोड़ा सा डार्क है, उसको फिर थोड़ा सा लाइट कर देंगे वाटर से। वाटर एंड कलर से आप कुछ भी कर सकते हैं, light and dark, shadow, right. जब भी मैं कलर कर रहा हूँ आप ध्यान देखेंगे कि मैं उसका लाइट एंड शेडो को पकड़ रहा हूँ। आप भी अगर इस प्रोसेस को फॉलो करेंगे, ये जो देखिए डार्क हो गया, राइट। डार्क क्यों हो गया? क्योंकि सिटी कॉर्नर में नीचे में बहुत ज़्यादा हैपनिंग होता है, लाइट्स ऑफ होता है, ऊपर से सनलाइट नहीं होता है, तो थोड़ा सा डार्क हो गया, राइट। तो ये हम लोगों का सेकेंड टोन हो रहा है। अब हम लोग थोड़ा सा जस्ट इम्प्रेशंस देंगे, कार्स एंड व्हीकल्स वहाँ पे जो भी है उस इम्प्रेशंस के ऊपर हम लोग काम कर रहे हैं। तो ये काफ़ी अच्छा चीज़ है। तो ये जो डॉट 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 मैं दे रहा हूँ इज़ जस्ट इल्यूजन, ये कोई पर्टिकुलर जस्ट रेफरेंस है, सजेशन है, ये कोई इन डिटेल आपका विंडो नहीं है। अब राइट साइड में क्या होगा कि थोड़ा सा डार्क होगा अंदर में, स्टॉल के अंदर, उस डार्क के अगेंस्ट में लाइट कैरेक्टर, तो ये काफ़ी ड्रामाटिक एक सिचुएशन है, आपको ड्रामा दिखाना पड़ेगा। अगर आप ड्रामा नहीं दिखाएंगे तो आपका पेंटिंग अच्छा नहीं लगेगा, बोरिंग लगेगा। तो इसीलिए आपको थोड़ा सा ड्रामा दिखाना है। ये मेरा स्टाइल है, आप इस स्टाइल को फॉलो करेंगे, बट आप जब करेंगे वो आपका स्टाइल होगा। मेरा इस कोर्स का मतलब ही यही है कि आपको सही जगह पे सही टाइम पे कौन सा कलर यूज़ करना है, उसको बिल्ड कैसे करना है। नहीं तो कोई वो जो फ्लावर वाला पेंटिंग होता है कि आप देख देख के फ्लावर फील कर रहे हो, वो तो कोई बच्चा भी कर सकता है, एक फ्लावर कर दे उसके अंदर फील। बट ये चीज़ जो मैं सिखा रहा हूँ, ये अगर आप सीख सकते हैं, अगर आप कोर्स को कंप्लीट करेंगे ठीक ठाक, तो आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। आप ये बार बार आप कर सकते हैं, राइट। तो आपको अभी अभी आपको पता चल रहा होगा कि कहाँ पे कौन सा कलर दे रहा हूँ। अब जो मैं कलर दे रहा हूँ वो है आपका थर्ड टोन। इस थर्ड टोन में थोड़ा सा कहाँ पे बैल्कनी है, रॉड निकला हुआ है, कंस्ट्रक्शंस कैसा है, ये थोड़ा सा बेटर तरीके से दिखाने के लिए, राइट। आपको इस ट्यूटोरियल में आपको पूरा कंप्लीट पैलेट में नहीं दिखा रहा, कोई ज़रूरत नहीं है। ब्रश देखिए, पतला सारा ब्रश यूज़ कर रहा हूँ। ऑब्वियसली ये तो मेक सेंस है, अगर आप कोई स्ट्रोक्स देना चाहते हो ऑब्वियसली मोटा ब्रश से नहीं करेंगे, राइट। वो बोल के टाइम वेस्ट ही होता है। काफ़ी सारे ट्यूटोरियल आप देखेंगे कि वो ये सब करो, वो सब करो, ये ब्रश ले लो, धो लो, राइट। माय पॉइंट इज़ कि आपको पेंटिंग में इंटरेस्ट है और आप ये ट्यूटोरियल देख रहे हो और इस ट्यूटोरियल बेसिक्स से लेके एडवांस लेवल तक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप किस प्रोसेस में काम करेंगे। आप छोटे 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 स्ट्रोक दे रहा हूँ साइड में, साइड में, राइट राइट, उसको थोड़ा सा बैकग्राउंड को क्लैरिटी देने के लिए, हैपनिंग करने के लिए और राइट। अब थोड़ा सा रेड, ये थोड़ा सा स्ट्रोक्स दे रहे हैं क्योंकि बैलेंस इंपॉर्टेंट है। ये जो रेड कलर दे रहा हूँ तो ये रेड लाइट के लिए है, लाइट जैसे होते हैं, एंड थोड़ा सा डार्क ले लेंगे, डार्क लेके इसके ऊपर डार्क ब्लू से हम लोग करेंगे, राइट।
हम्म, अब देखिए, अब नीचे में मैं ब्लैक से मैं कर रहा हूँ क्योंकि ऊपर में डार्क है, फिर लाइट है, फिर ब्लैक है। ये जो गेम है ना, ये गेम काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ये आपको पहले ही विजुलाइज करना होगा, अच्छा मुझे ये अगर करेंगे तो ऐसा होगा, तो आपको 50% आपको पता है और 50% आपको पता नहीं है, उसी हिसाब से आपको कलर करना है। और कोई भी WATERCOLOR एक जैसा नहीं होता है वर्ल्ड में, कोई भी WATERCOLOR, कोई भी आर्टिस्ट दोबारा रिप्लाई, रिप्लिकेट नहीं कर सकता है, बिकॉज ये डिपेंड करता है कि सिचुएशन, वेदर, ब्रशिंग और टाइमिंग के ऊपर। जो मीडियम टाइमिंग के ऊपर डिपेंडेंट है वो कॉपी नहीं हो सकता, वो आ, उस टाइप का हो सकता है, 80% हो सकता है, राइट। अब ये थोड़ा सा डार्क दे दिए कैरेक्टर, कैरेक्टर डार्क देने के बाद फिर हम लोग बैकग्राउंड में जो कलर्स है इसका छोटा स्टॉल्स टाइप का है, वहाँ पे मैं स्टॉल्स टाइप का हम लोग कर रहे हैं, राइट। अब थोड़ा सा ब्लू, देखिए ये जो कलर रेंज है ना, आप रेंज को समझिए, yellow, red, brown, blue, right, ये सारा कलर यूज़ है, बट कलरफुल भी लग रहा है, बट आपको मिनिमम 3-4 कलर ही यूज़ हुआ है और ज़्यादा नहीं यूज़ हुआ है, तो आपको 3-4 कलर ही चूज़ करना है, राइट। एक पीडीएफ में पूरा टेक्निकली नाम बता दूंगा। ये जो मैं कलर यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे, ये black and cerulean blue, French ultramarine, rose madder, orange, yellow ochre, lemon yellow. तो ये बेसिक चीज़ें आप कलर बॉक्स खरीदेंगे तो आपको वो सारा नाम याद आ जाएगा, आपको देखना पड़ेगा। तो ये जो स्ट्रोक्स दे रहे हैं तो वो काफ़ी इफेक्टिव स्ट्रोक है। तो ये पॉइंट से आप काफ़ी ये जो रफली को थोड़ा बहुत ब्रशिंग दे रहे हैं हम लोग यहाँ पे, तो इससे काफ़ी पता चलता है कि हाँ तो कुछ हैपनिंग है, कुछ स्टाइल है, कुछ सिटी का फील हो रहा है। आप राइट, राइट साइड में जो रेफरेंस है उसको आप ध्यान से देखिए, स्टेप बाय स्टेप आपको इस, इस वीडियो में ही आपको पता चल जाएगा WATERCOLOR होता क्या है सिटीस्केप के ऊपर, है ना। छोटा छोटा छोटे छोटे स्ट्रोक्स लेग में दे रहे हैं तो थोड़ा सा दूर से लगेगा कि हाँ थोड़ा लाइट, ऊपर में लाइट और नीचे में डार्क है पैंट में। अब ये जो थोड़ा सा स्ट्रोक्स है ये सिटी में ही होता है। यहाँ पे ऊपर से वर्टिकली एक पोस्टर लगा हुआ है होटल्स का, कुछ भी हो सकता है ये।
उसके बाद ये जो वायर है, तार है, ये वो सिटी के ऊपर जो तार जाते हैं इलेक्ट्रिसिटी का, तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग फील करवाता है, इस के पर्सपेक्टिव फील होता है। अगर आप ये नहीं करेंगे सिटी में तो आपको पर्सपेक्टिव फील नहीं होगा, ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ हो रहा है, बट आप देखिए ऊपर से भी पर्सपेक्टिव है, नीचे से भी पर्सपेक्टिव है। तो ये काफ़ी खूबसूरत और काफ़ी बेटर तरीके से WATERCOLOR करने का जो प्रोसेस आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये इससे काफ़ी आपको हेल्प हो जाएगा। आप प्रैक्टिस करिए, इसको देख के आप कॉपी करिए, इसको देख के आप इंस्पायर्ड हो जाइए, राइट। ये फैब्रियानो 300 GSM paper है। तो ये प्रैक्टिस करने के बाद आप मेरा इंस्टा में आ सकते हैं, आप मेरा फेसबुक पेज में दिखा सकते हैं, तो मैं आपको हेल्प करूँगा, राइट। जस्ट मेरा नाम Sankar Thakur है, आप इंस्टा में और फेसबुक में Sankar Thakur लिखिए और इंस्टा में Sankar Thakur underscore water colour लिखिए या water colour underscore Sankar Thakur, कुछ भी वो आ जाएगा। अभी रोड का जो स्ट्रोक्स है नीचे में, ये लाइन देने में पता चलता है कि हाँ ट्रैम है और आपका पर्सपेक्टिव भी है, ट्रैम लाइन और पर्सपेक्टिव। तो इस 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 वजह से ये काफ़ी बेटर फील होता है। लगभग हम लोगों का काम काफ़ी हद तक कंप्लीट हो चुका है, थोड़ा बहुत बाकी है। आप ये जो स्ट्रोक्स देख रहे हैं, ये स्ट्रोक्स के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका पेंटिंग का ब्यूटी क्या है। पूरा बैलेंस करके चलना है आपको, राइट साइड लेफ्ट साइड दोनों साइड आपको बैलेंस करके चलना है, तभी जाके आप सीख सकते हैं। यहाँ पे आप कुछ भी लाइन और टेक्स्ट दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि वो मैटर नहीं करता है कि क्या लिखा है, मैटर करता है कि हाँ ये कुछ लिखा है, ये जो कुछ लिखा है, कुछ कलर है, यही इम्प्रेशन है। यही चीज़ हम लोगों को सिखाया जाता है, यही चीज़ आपको भी मैं सिखा रहा हूँ कि इम्प्रेशंस का कोई नाम नहीं होता है, इम्प्रेशंस का ओनली शेप ऑफ ड्राइंग होता है, शेप ऑफ कलर होता है। तो आई आ, तो मुझे लग रहा है कि ये काफ़ी हेल्प किया है आपको इस ट्यूटोरियल ने। और थोड़ा सा रेनी डे टाइप का करने के लिए आपको नीचे में शेडो देना पड़ेगा हल्का फुल्का, और बाकी तो काफ़ी बेटर तरीके से मैंने इस ट्यूटोरियल को करवाया है। और फाइनल टचअप के लिए कुछ कुछ जगह पे डार्क बोल्ड, कुछ कुछ जगह पे थिन कलर यूज़ हुआ है, थिन ब्रशिंग यूज़ हुआ है, राइट। तो एंजॉय दिस वीडियो और enjoy this tutorial demonstrations, and फिर मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में।